बिसमिल्लार मारे रहीम असलाम लेकॉम वेलकम बैक टो मैं चैनल आज मैं आपके लिए लेके आई हूं स्पेशल अचारी कड़ी कड़ी जो है हम पंजाबियों की बहुत ही बहुत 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 फेवरिट चीज है अब बाकी सूर्बों में इसको कितना खाय जाता है मुझे हम पंजाब में हम पंजाबी लोगों की होट फेवरिट है तो चलें अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने और इसको ले पकाने के लिए नहीं हमेशा जाद रखिया खुले मुझ वाला बड़तान इस्तवाल कीशिए मैंने ओई लिया थोड़ा सा पतीले में ऑईल गरम किया उसमें धोड़ सी कटीवी प्यास जाली इसको पकाने के डिफरेंट तरीके हैं मगर मैं इसको जरा भूनने वाले तरीके से बिनाती मतलब साला भून के फिर मैं इसको प्रिपियर करती हूं अब हमने प्यास को अलाव करना है लाइट गोल्डन बाउन हो इनकी रूठी ख्रीक का मौस स्ञास आजकर फ्रेश हल्डी का मौसम है तो शिच कीजिए पाउड्र हल्डी की जिगाहए इसको इसको प्रिंद को इसको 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 इसकी कीजिए यह ठाव जैकर अचा हे चाह कर्थ ऑप जी तो अब हमने थोड़ सा पानी कर चींटा बारा यह देखें इसमें से धुआ उठा साथ साथ प्यास भी थोड़ सा और ब्राउन हो गया अब हम इसमें बाकी मसाले अट करते हैं नमक अकार्डिंग टेस्ट यह देखें मैंने डेट समझ डाला है आप अपने जाएके के मताबिक कम ज्यादा कर सकते हैं पर इसमें जानी है लाल मिर्च मिर्चें मैंने कम ही रखती हैं क्योंकि अचारी है इसमें अचार गोश्ट मसाला शूख करना है तो उस जैसे कहीं मिर्चें और फ्रेश फ्रेश आए अब इसको हमने सारे मसाले को बहुन लिया अब इसमें जो में इंग्रीडियन्ट है हमारा अचार कोश्ट मसाला वह मैंने एक टी स्पून जाना वह भर के डाल दी वह भी आप कम ज्यादा कर सकते हैं कि अगर ज्यादा तीखा पसंद करते हैं तो एक चमज भी काफी है यह दिके डाल के उसको बहुन लिया ताकि मसाले का जो कच्छा पन है वो खतम हो जाए थोड़ा सा पानी का और चीटा मार दिया तो चीटा क्या मैंने मदब हाप से भी कम कप पानी इसमें डाल दिया थोड़ा सा ताकि जो प्याज है वो और ज्यादा जाना कहीं जल जाए है इसको फिर हो साड़ी लेगा है यह जनाब अब हम इस लिया हमने अदा किलो दही उसके अंदर तो चाय यह डॉंगी के भर के चमज बेसन के डाले यह यह मुझे पी थोड़ सा गाणा लग रहा तो इसमें मैंने थोड़ सा पानी मिलाया और पानी मिल किल किया और साथ साथ फौरा नीचे बचलाया ताकि जो वह बेसन है नीचे ना बैठ चाया फौरा चीजों के साथ डिजॉल्व हो जाए अभी यह क्योंकि मुझे थोड़ा सा गाड़ा लग रहा था तो साथ मैंने एक्स्ट्रा पानी तक्रिबर एक जग यूज किया एक ज यह हमने दो चमच चार कोश्ट मसाला लिया उसमें डाले हमें तीन लीमू यह तक चलनी लगा के ताकि उसका बीज और गुदा हमारे जहना उसके अंदर मसाले के अंदर शामिलना हो क्योंकि यह जब आते हैं मुँमें इसके बीज तो बहुत यह जीप सा कड़वा सा मुँ यह हमने चलने लगा लिए मैसर फिलीमू निकल चाते हैं मगर जो लीमू निचोर लीमू आज़ा है तो आज सकल लीमू बहुत पिड़े पिड़े से आ रहा ना इसलिए मैंने का क्या इतनी बड़ी उसको जहमत दें तो मैंने हाथों से कर लिया यह दिखें अच्छी तरह म पानी आ गया गया उसको हमने प्रचूडी के साथ किया नहीं हुआ तो फिर हमने इसकोश्य को मिक्स किया यह थैलमेरे सिपी हम्रीनंद पाजी रुगया की और उनकी हम कॉपी कर रही हैं भुद के रहे थैंर थैंक अधस्यूपीकम चाहिए पहलिड़ी थैंर मैंकर जार्य अगर आप जादा तीखा पसंद करते हैं तो ज्यादा लेने कम तो कम यह हमने मिर्चों की हैं टिडियां चाक इनके अंदर से इनका अलाबला कर देता यह देखें अच्छी तरह इसके साफ सफाई करके अब हम इसमें अपना मसाला परेंगे यह देखें इनके मत पेट खोल के इनके अंदर हमने अचार गोश्ट मसाला उंगली के साथ फिल किया अगर आपके संस्टिव हाथ हैं आपके आपके मिर्चा लगती हैं तो यह मस्ट श्यूस क्लब्स अधरवाइस एमी सही है यह देख अच्छी तरह कोई था खाली न रवे इसको मिक्स अप किया और जनाब सिटा इसको कड़ी वले पती लेके अंदर ये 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 जनाब हमारी मिर्चे गई इसके बाद हमारे पास जो मसाला बचा था हमने उसको थोड़ा सा पानी डाल के वो भी कड़ी में डाल दिया ताके उसका भी तेस्ट कड़ी में आए और थोड़ा सा जो खटास ही है ना और निमू की वो भी कड़ी में शामिल हो जाए और ये अच्छी तरह हमने चम अच्छना है ये जनाब मरी मिच्चे भी अंदर तैरते भी आपको नजर आ रही होगी और कड़ी हमेशा हलकी आँच पे पकानी चाहिए जितनी हलकी आँच पे पकेगी उतना अच्छा इसका टेस अच्छा पारे तो जनाब अब हम यूज करते हैं इस्तमाल करना शूरू करते हैं हमारे पकोडों के इंग्रीडियेंट्स तो इसके लिए मैंने लिये हैं आलू दो बारी काटके थोड़े से प्यास मेरे पास मूली बड़ी थी एक्स्ट्रा मैंने उसको भी काट दिया तो साथ हमारे पकोड़ों की जान मिस्टर पालक अब यह सारी चीज़ें हम एक बाउट में निकालेंगे यह देखें पहले पालक साब गया देन मुली देन प्याज और अलू यह देखें अच्छी तरह हम इसको चाड़ लिया अब हम इसमें डालेंगे बेसन पाजी दो मैने लिए हैं डॉंगे वाले फरके चमच अगर कम ज्यादा हो तो वह भी कर सकते हैं पर नहीं मुझे कम ही लग रहा था मैंने इसमें एड की हरे बचें पुटके अब हम इसमें बाकी सुके सुके मसारेड पाते हैं यह थोड़ी शी रेंद खूद थी मिर्च की वह भी पादी इसमें डाली है थोड़ी शी लाल मिर्चे ताकर थोड़ी जा फ्लेवर हो और मज़दार हो गये पेड डाला है इसमें निम्क अब हमने इसमें पाया है बगे पानी लगे हैं हम इसमें मिस्टर अजवाइन अपने पकोड़ों में अजवाइन ज़रूर डाल करें एक तो यह भारी बन नहीं करता और दूसरा इसमें गैस नहीं होती है और बहुत जल्दी से पकोड़ शकुड़े ठाँ हो जाते हैं समझ ग होगे ना जी अब हमने इसमें डाला है सुकतनिया कि यह देखो ऐसे दें हमने इसमें एड़ की है कि कि थे गया हां जी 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 अब जी आपकी मजी है चिटा बाओ कारा पाओ आमें दूएं कठे पा दो यह अच्छा जी यह हमने पा दिता है अब हमने पाया है थोड़ा सा लेसन पाउडर टे प्लस अद्रग पाउडर जरा उससे खुश्बू भी मज़े मज़े की आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता तो जबा करके वेख लिए हो यह बस अंदाज नहीं डाल रही है कोई खास मुकररा कॉंटिटी नहीं है यह देखें हमारे सारे ड्राइंग गेडिंट्स त्यार हो गए है पकोड़े साब के हैं यह देखें जना अब हम इसमें हुले हुले डालते हैं तही वह आजा किता रह गया यह देखें वीडियो नंबी हो गई प्रावा आजा किते रहा गया अब है खाना आगया शुक्र यह देखें जना हम दोसा देंग डालें अच्छा मज़े की बात बताओं मैं जब पकोड़े बनाती हुना तो मैंने कभी भी पानी यूस नहीं किया मैं पकोड़ों में हमेश दहीं यूस करती हूं और इसको हाथ से गुनती हैं बिसमिल्ला अर्माले लहीं यह लेगे एक तो दहीं से बहुत बर्कुल रूई के गाले जैसे नलम नलम बंदे हैं और दूसरा और हम हाथ से यूस करेंगे इसको गुनना तो हमारे अपने हाथों का भी टेस्ट उसके अं इतना फड़के कोट कोट के गुननों यस यह देखें आप जनाब मैं जो पकोड़ा का मिक्सचर ऐसे गून की ना कम असकम आदा पौना घंटा छोड़ देती हैं मुझे यह मिक्सचर जो पतला लगा मैं अथोरसा बेसान इसमें और एट करती हैं अगर आप फॉरन फॉरन तो भी ठीक हैं मेंकर इट्स पैटर के फिफ्टीन टू थर्टी मिनट्स अपस को रेस्ट दें ता कि नहीं जो है ना वो बाकी सारे मसालों के साथ अच्छी तरह मिक्सचर पूज़ा हैं यह देखें साना बना लिया यह देखें चंगी तरह कनारे भी सुआर के सुगर अच्छी तरह मेरे पकोड़े का जो मसाला है वो गया हुए रेस्ट पे तो मैंने का मैं आपको जड़ा कड़ी के दर्शन करा दूं यह मैं आपको बिल्लकुल करीब से इसलिए दिखाया है कि मैं आपको दिखाऊं के कड़ी के ऊपर ना जो हलका हलका आना शुरू हो जाए तो इट मीन्स के साड़ी कड़ी प्यार है यह देखे हमरी मिच्चे भी अंदर तैरती फिरी है मजारी रुख गई है एक जगा पे और बुलबले बुलबले आ के ठाक गए यह देखें जनाब अब हमने इसके साथ ही साइड़ी पे अपनी कड़ाई भी चड़ाई दी है तो कुछाइड ऑन मेंने का इसलिए आपको इदर दर की चीज़ान आई दिखाँ मेंवीन चीज़ां यह दिखाँ यह यह सान में थोड़ी सी वीडियो बने खुद बनाई थी तो जादा चंगी नी बनी तो उसलिए थोड़ी सी माज़रत यह दर हमेरे पकोड़े त्यार अब हम यहां से निकालके और सिद्धे कड़ी के अंदर डिरेक्ट फ्लाइट टू कड़ी यह जनाब एक है चलो तुसी भी ना वो तो वो कड़ी बज़े करो ऐसे बसे चाओ तो अपने खाने के लिए निकाल सकते हैं पर आगे आपके परी मरसी यह जनाब हमारी कड़ी हुई है कंप्लीट त्यार मैंने इसके पर थोड़ा सा हरतनिया पा दिया है थोड़ा सा गरम मसारा डाल के और जनाब हमारी कड़ी खाने को पील को त्यार अब मैं आपको डिशाउट करके इसके फानल दर्शन कराती हूं तो जनाब हमारी नाई तोई मज़दार अचाड़ी कड़ी त्यार आप खाएं और मज़े करें बिर्चें उतर थले कर सकते आने ओकी जी पेंड़ों ते फिर तुसी खाओ पीओ ते माज़ां करो ते सानु दौाओं वांच याद रखो मिल दिया नेक्स ट्रेसिपी देनाद अलाहाफेज